हेलो दोस्तों, अगर आपको भी अपने मोबाइल को update करना है, अगर आपका मोबाइल स्लो चल रहा है या फिर आपको कोई नया update आया है तो आपको अपने मोबाइल को update करना है, तो आज की इस वीडियो में हम पूरे अच्छे तरीके से बताएंगे कि आप अपने मोबाइल को कैसे update कर सकते हैं आसानी से। तो चलिए चलते हैं हम अपने सेटिंग में। आपको ऑप्शन दिया होगा सेटिंग का, देखिए यहाँ पे ऊपर कॉर्नर में दिया हुआ है ऊपर में सेटिंग का। तो यहाँ पे सेटिंग पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको ये ऐसा पेज ओपन होके आएगा जिसमें आपके मोबाइल के सारे सेटिंग के बारे में शो कर रहा है कि आपका जो भी सेटिंग होता है वो यहीं से होता है। आप यहाँ से आसानी से आप अपने मोबाइल में कोई भी सेटिंग करना है यहाँ से आप आसानी से अपने मोबाइल के सेटिंग को कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमको जानना है कि अपने मोबाइल को update कैसे करें। तो सिंपली हम अबाउट फ़ोन पे ऊपर में देखिए, ऊपर में आपको दिख जाएगा अबाउट फ़ोन अपडेटेड लिख के भी आ रहा है कि update आपको करना है, न्यू update आया है। आपको भी अगर ऐसा लिखता है तो अच्छी बात है, नहीं तो अबाउट फ़ोन पे आप क्लिक करेंगे। सिंपल से यहाँ पे देखिए update लिख के आ रहा है और रेड डॉट आ रहा है, मतलब कि कोई नया update हमारे फ़ोन में आया हुआ है, या फिर इस कंपनी में जैसे हमारा मोबाइल है redmi का, तो redmi में कोई नया update आया हुआ है। तो चलिए हम अपने मोबाइल को update करते हैं। तो सिंपली यहाँ पे जो update है उस पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद से देखिए ये चेकिंग करके आएगा ऑप्शन, ये लोड होगा, इसको हम लोड होने देंगे, चेकिंग करने देंगे। तो देखिए यहाँ पे शो कर रहा है कि मेरे मोबाइल में कोई नया update आया है। तो सिंपली यहाँ पे डाउनलोड update पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऐसा आपका ऑप्शन आ जाएगा। देखिए हमारा डाउनलोड होना चालू हो गया update. अब देखिए यहाँ पे डाउनलोड हंड्रेड परसेंट जैसे ही होगा आपका फ़ोन update हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे इसका साइज भी बता रहा है छः सौ आठ एम बी का ये update है जो आपके मोबाइल में ये update डाउनलोड हो रहा है। जैसे ही आपका update डाउनलोड हो जाएगा तो सिंपली यहाँ पे बटन आएगा रिबूट नाउ. जैसे ही रिबूट नाउ पे क्लिक करेंगे आपका मोबाइल बंद हो जाएगा और फिर ओपन होगा ऑटोमेटिकली। तो चलिए हम क्लिक करते हैं रिबूट नाउ पे और ओपन करके आपको दिखाते हैं कि अब मेरा mobile update हुआ है कि नहीं।
तो देखिए जैसे ही आपका मोबाइल रीस्टार्ट होगा तो उसके बाद से आपको न्यू फंक्शन देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे पहले ये नहीं आ रहा था, ये पहले आ गया और देखिए मेरा सारा फंक्शन चेंज हो गया। जैसे यहाँ पे स्क्रॉल करने पे ऐसे आ रहा है, अब ऐसे न्यू न्यू फंक्शन आ गया। तो चलिए देख लेते हैं कि और कोई हमारा update है कि नहीं। तो देखिए सबसे पहले हम सेटिंग में फिर से चले जाते हैं और जो देखिए ऊपर में अबाउट फ़ोन आ रहा है उस पर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे MIUI version में 14 है, इस पर हम क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ पे चेकिंग कर रहा है कि न्यू वर्जन न्यू update कोई और है कि नहीं। तो देखिए लिख रहा है यहाँ पे नो update अवेलेबल। फिर से आप चेक करना चाहते हैं तो चेक फॉर update पे क्लिक करेंगे, फिर ये चेकिंग कर रहा है और फिर वही मैसेज पॉपअप होके आएगा नो update अवेलेबल, मतलब कोई update नहीं, यही लेटेस्ट वर्जन का update है। तो इस तरह से आप अपने redmi के मोबाइल को update कर सकते हैं। अगर आपका कोई और भी कंपनी का मोबाइल है तो आप आसानी से ऐसे सेटिंग में जाके और update या अबाउट में जाके और अपने मोबाइल को आप update कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। धन्यवाद।